हेलो दोस्तों Welcome to my channel आप देखेरोगा टैप्सीशन तो अगर मैं वेबसाइट को होश करना हो लोकल होश्ट यूज़ करके होश्ट करना हो तो हम लोग XAM SERVER यूज़ करते हैं और XAM SERVER में Apache और MySQL यूज़ करते हैं तो दोस्तों कभी का बार उसमें एक प्रॉब्लम आता कि जो माई PHP एड्मिन का पेज हो ओपन नहीं होता तो मैं आपको उसका सुलिशन बताऊंगा तो सबसे ब्लब दोस्तों मैं यहाँ पर कंट्रोल पेनल ओपन करोंगा जैंब कंट्रोल पेनल और यहाँ पर मैं Apache और MySQL को अन करोंगा और वेब ब्रहसर में जाकर लोकल होस्ट टाइप करोंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो डैशबूर्ड लोकल होस्ट का डैशबूर्ड वो ओपन हो चुका है बट जो अपन नहीं हो रहा है आप देख सकते हो जो एरर है यह से शो कर रहा है तो इसको कैसे फिक्स करना है मैं आपको बताऊंगा तो पुरा वीडियो लास्ट देखिए है दोस्तों अभी आपको फाइल अपनकरना है और सीडिटर वे जाना है आपको फोटर दिखाएदेगा इस जैंब उसे उसे उपन करना है और यहाँ पर आपको पीच्पी मा एड मिन का फोटर देख ज़ो उसे उपन करना है और उसके अंदर config.inc का एक फाइल होगा उसको एडिट करना है तो यहाँ पर आप कुन सब एडिटर यूज़ कर सकते हो मैं nodepad++ यूज़ करूँगा अभी आप यहाँ पर देख सकते हो bind to the localhost ipv4 address ntcp में जो आपको दिखे रहा है यहाँ पर changes करना है आपको यहाँ पर मैं 127.0.0.1 को मैं erase करूँगा और यहाँ पर मैं टाइप करूँगा लोकल होस्ट यह पर देख सकते हो पूर्ट नमबर 3307 है आपको यह राद रखना है यहाँ पर मैं टाइप करूँगा लोकल होस्ट कॉलन 3307 और अभी मैं इसे सेव करूँगा सेव करने के बाद दोस्तों आपको यह फाइल को क्लोश करना है और यहाँ पर आपको रिफ्रेश करना है तो रिफ्रेश करते हैं आप देख सकते हो पीएडमीन को जो डैश्बोड है वह ओपन हो चुका है तो दोस् दोस्तों अगर आपको वीडियो यूश्फुल लगा तो प्लेस लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें हमां चैनल को और बाल आइकोन को हिट करना नहां बोले फाइनली ठेंक्स फॉर वाचिंग जाई हिंद